Question number 58, a perfectly reflecting mirror of mass capital M mounted on a spring constitute a spring mass system of angular frequency. Angular frequency हमको दी हुई है, यानी स्प्रिंग का कांस्टेंट नहीं दिया हुआ है तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी इसलिए दी हुई है, with h as a Planck constant. N photons of wavelength lambda, तो सपोज ये इसका मास हो गया कैपिटल एम, स्प्रिंग कांस्टेंट हमको नहीं दिया हुआ है और स्प्रिंग कांस्टेंट के बदले ही उसने एंगुलर फ्रीक्वेंसी दे रखी है एक्चुअली, तो ठीक है, एक ही बात है। नॉर्मली हम लोग एंगुलर फ्रीक्वेंसी को लिखते हैं under root of K by M, और ये वैल्यू हमको यहाँ पे मेंशन्ड है, ओमेगा की वैल्यू अगर हम लोग लिखें तो ये वैल्यू मेंशन्ड है ऐसे h into ten to the power twenty four and divided by four pi capital M. ठीक है, छोड़ दो जैसे दी हुई है। Now it says n photons of wavelength strike the mirror simultaneously at normal incidence such that mirror gets displaced by 1 micrometer. अब देखो मिरर है तो मिरर के ऊपर अगर फोटॉन्स इंसिडेंट होंगे तो लाइट का परफेक्ट रिफ्लेक्शन होगा, तो अगर हर एक फोटॉन का एच बाई लैम्डा मोमेंटम होगा तो आफ्टर रिफ्लेक्शन भी इनका मोमेंटम हम अप्रोक्सीमेटली एच बाई लैम्डा ले सकते हैं। तो change in momentum of each photon two h by lambda आएगा। ठीक है, तो अगर एन फोटॉन्स इसके ऊपर गिर रहे हैं तो एन फोटॉन्स अगर सडनली गिर रहे हैं तो उनका जो मोमेंटम है वो एक तरह से मिरर के लिए इम्पल्स बनेगा और ये मिरर फिर we speed से आगे बढ़ेगा। ठीक है ना, तो change in momentum, change in momentum of photons is equal to change in momentum of mirror and this is equal to impulse. तो टोटल चेंज इन मोमेंटम अगर हम लोग लिखते हैं, टोटल चेंज इन मोमेंटम हो जाएगा एन फोटॉन्स, है ना, तो n into two h by lambda, this is equal to capital M into V. तो यहाँ से अगर आप वी की वैल्यू निकालोगे तो ये हो जाएगा two N H upon M lambda. ये वेलोसिटी मिरर की निकल के आई। और इसके बाद मिरर जो है 1 माइक्रोमीटर डिस्प्लेस हो रहा है, तो इसके बाद हम लोग एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं कि भाई मिरर की जो काइनेटिक एनर्जी है वो स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। तो thereafter half capital M into V square is equal to half K X max square. ठीक है, तो यहाँ से अगर आप सॉल्व करते हो, वैल्यू रख देते हैं, हाफ तो कैंसिल हो गया, एम को एम रखते हैं, we square की जगह देखिए four N square H square upon M square lambda square equal to K. K का वैल्यू एक काम करो, इस एक्सप्रेशन से निकाल लेते हैं के का वैल्यू। तो अगर के का वैल्यू इस, इस एक्सप्रेशन से निकालें तो ये हो जाएगा h into ten to the power twenty four upon four pi capital M whole square, हम्म, और इंटू कैपिटल एम, और एक्स मैक्स दिया हुआ है वन माइक्रोमीटर, तो ये ten to the power minus six whole square हो जाएगा। तो अब तुम इसको थोड़ा सॉल्व करोगे अगर इक्वेशन को, तो इस इक्वेशन से एच स्क्वायर भी कैंसिल हो रहा है, भाई एच स्क्वायर इधर भी है, एच स्क्वायर इधर भी है, ठीक है। यहाँ से एक एम स्क्वायर इससे एम से कैंसिल और ये एम इससे कैंसिल, देखते जाओ। लैम्डा स्क्वायर में भी एट पाई स्क्वायर आएगा, इधर फोर पाई है, तो ये सारी वैल्यूज आप कैंसिल आउट करो फाइनली, तो आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी which is equal to one.